हेलो, हेलो, वेलकम तो WSQTCH, आज की इस MATLAB के वीडियो में देखेंगे, Loop Statement, Loop Statement में हम पहला जो Statement देखेंगे, वो For Loop देखेंगे, For Loop Matlab के अंदर कैसे यूज करते हैं, वो हम आज के वीडियो में Implement करने की कोसिस करेंगे, तो चलिए सबसे पहले Start करते हैं, कि For Loop स्टार्ट कैसे होता है, तो उसके लिए जो कमांड है, वो डिरेक्ली 4, मैं चाहता हूँ, For Loop के अंदर एक वेरियेबल लेलू, I, जिसकी वेल्यू, 1 से 10 तक हो, यानि, I की वेल्यू असाइन हो गई है, 1 से 10 तक, अब मैं चाहता हूँ कि ये वेरियेबल 1 से 10 तक प्रिंट करके शो करें, तो मैं क्या करूँगा, डारेक्ली I, एंटर कर दूँगा, I, अगर मैं यहाँ पे सेमिकॉलन नहीं लगाया, सेमिकॉलन नहीं लगाया, मतलब जितनी बार ये वेल्यू, फोर लूप में रोटेट करेगी, उत्ती बार I की वेल्यू हमें प्रिंट होके आजाएगा, तो एंट करके देखते हैं, अब एक चीज़ और है कि जब यह हम फोर लूप स्टार्ट करेंगे, तो इसको एंट करना ज़रूरी है, कि बिना एंट के आपको फोर लूप रन नहीं करेगा, और हमेशा एक चीज़ द्यान रखने के जरूरत होती है, कि फोर लूप के आगे कभी सेमिकॉलन नहीं लगाते हैं, यह खुद का एक स्टेट्मेंट है, जो आगे वाली लाइन पर चलेगा, अगर हमने स्टेट्मेंट लगा दिया, तो वो सिंगल लाइन कमांड हो जाएगा, और वो आगे रन नहीं करेगा, अब इसको रन करके देखते हैं, इंटर करना है, अपको आई की वेल्यू दिखें यहाँ पर, आई की वेल्यू वन से टेन तक, यह देखिए, वन, टू, त्री, फॉर, फाइव, सेक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, जाते ही लोग खतम हो गया और यह बंद हो गया, अब, इसे कमांड में, हम यहाँ पर देखें, वर्क स्पेस के अंदर, कि आई की वेल्यू एक्च्वल में स्टोर क्या होई, तो आई की वेल्यू क्या हर बार यह ओवर राइट हो गएगा, पहले 1, 2, 3, 4, 5, जो लास्ट वेल्यू आई, वो वेल्यू यहां पर स्टोर होके आगए, बट यह क्या कि हमने इंटर्मिडियू वेल्यू को भी प्रिंट कराने के लिए, हमने सेमिकॉलन नहीं लगाया था, तो इंटर्मिडियेटरी सारे स्टेप्स देखने हैं, आप सेमिकॉलन नहीं लेगाए, जितने स्टेप होंगे, उतनी स्टेप की वेल्यू आपको सो कर देगा, और अगर आपको last value चाहिए, तो यहां से show कर देगा, तो चलिए, अब इस for loop के help से, एक program करते हैं, जिससे यह for loop का concept पूरा clear हो जाएगा, तो चलिए factorial निकालते हैं, इस for loop को use करके, तो सबसे पहले screen को clear कर दूँ, और मैंने यहां पर एक script file open कर रखी है, इस script file में हम program type करते हैं, जिसमें user input करेगा, कि उसे कौन से number का factorial चाहिए, तो चलिए, n ले लेते हैं एक variable, जो user से लेना है हमें, झा जजल बहुंचा, जिसमें से लेते हैं, मैं हमें, जुरी को जाएगा, के भी दाल पूमें सेellा, कि झाओा झाल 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 झाल